तो यार उम्मीद है हिंदी की प्रिपरेशन बढ़िया हो रही होगी और तुम सारे एग्जाम्स में अच्छे नंबर ला रहे होगे। हम इस वीडियो में तुम्हें राइटिंग सेक्शन के फॉर्मेट और कैसे लिखना है वो बताने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं पत्र लेखन के बारे में। पत्र लेखन हमारा होता है दो प्रकार का, औपचारिक और अनौपचारिक। औपचारिक हम ऑफिसेस, बिजनेसेस के लिए लिखते हैं। औपचारिक होता है तुम्हारा फॉर्मल लेटर। अनौपचारिक हम दोस्त और फैमिली को लिखते हैं। अनौपचारिक को इनफॉर्मल लेटर बोलते हैं इंग्लिश में। तो यार ये रहा औपचारिक का फॉर्मेट। मान लो प्रिंसिपल को पत्र लिख रहे हो, यार कोशिश करना सिंपल वर्ड्स का यूज करो, पत्र को लेफ्ट साइड मार्जिन से लिखो और सारे लाइंस वहीं से स्टार्ट करना। और यार एक पेज में कोशिश करना तुम्हारा पत्र कंप्लीट हो जाए। अगर एग्ज़ाम में लिख रहे हो तो अपने पर्सनल इन्फॉर्मेशंस मत ही लिखना। आगे हम अनौपचारिक पत्र का फॉर्मेट देखते हैं। सबसे पहले यार सेंडर्स एड्रेस लिखना है, फिर बिना लाइन छोड़े डेट लिखना, उसके बाद एक लाइन छोड़ना, पत्र की बॉडी को लिखना और लास्ट में अपना नाम लिख के धन्यवाद लिख देना। और ये रहा दोनों पत्र का एक एक एग्जाम्पल, जिसे ध्यान से देखो और समझो। अब हम बात करते हैं suchana lekhan के बारे में। तो ये रहा suchana lekhan का फॉर्मेट। सबसे पहले हम संगठन का नाम लिखते हैं, फिर उसके बाद डेट लिखते हैं, सेंटर में हेडिंग लिखते हैं और फिर लेफ्ट साइड में विषय के बाद बॉडी को लिखते हैं। लास्ट में अपना सिग्नेचर और नाम ज़रूर लिख देना जो तुम्हारे क्वेश्चन पेपर में दिया हो। सूचना को तीन या चार वाक्य में कंप्लीट कर देना। सिंपल वर्ड्स में लिखना, आसानी से समझ आने वाली लैंग्वेज हो। तो यार अब बात करते हैं हम vigyanpan lekhan के बारे में। तो यार विज्ञापन तुम्हें कुछ इस प्रकार से लिखना है। यार विज्ञापन का कोई फॉर्मेट नहीं होता, बस इतना याद रखना कि विज्ञापन को हमेशा बॉक्स में लिखना और ऐसे वर्ड्स में लिखो कि ज़्यादा अट्रैक्टिव लगे। बाकी कलर तो तुम अपने हिसाब से कर ही लोगे। अब हम बात करते हैं निबंध लेखन के बारे में। यार देखो, तुम इतने सालों से निबंध लेखन लिख रहे हो, शायद मुझे बताने की कोई ज़रूरत नहीं है, तो मुझे यकीन है कि तुम निबंध लेखन को लिख लोगे। तो दोस्त अच्छे से प्रिपेयर करो और पेपर को फोड़ देना। Best of luck.